हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Faizan, स्वागत है आपका caniteachu में। जैसा कि पिछले लेक्चर में हम सभी लोगों ने Arithmetic progression पढ़ा था, आज भी हम लोग Arithmetic progression को कंटिन्यू करेंगे और नए नए कॉन्सेप्ट और कुछ क्वेश्चंस करेंगे। आज हालांकि हम लोग क्वेश्चन से ही कॉन्सेप्ट सीखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देखते हैं, आप लोग जैसा कि बोर्ड पर क्वेश्चन देख पा, तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। How many terms of the A P twenty four twenty one eighteen must be taken so their sum is eighteen. तो चलिए क्वेश्चन एक बार समझ लेते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, इनमें से कितने टर्म्स हैं जिनको जोड़कर, यानी कि इनमें से कितने टर्म्स हैं जिनका कलेक्शन अठहत्तर बनता है, यानी इनका सम कितना बन जाएगा अठहत्तर। इसमें चौबीस है, इक्कीस है, अठारह है, और भी कुछ टर्म्स होंगे। जैसा कि देख रहे हैं हम लोग, थ्री का कॉमन डिफरेंस है, इक्कीस को चौबीस को इक्कीस से सब्सट्रैक्ट करेंगे क्या आएगा, माइनस थ्री, यानी कि माइनस थ्री डिक्रीजिंग एपी है ये, तो माइनस थ्री का कॉमन डिफरेंस है, आने वाला नंबर क्या होगा फिफ्टीन। तो क्या कहना चाह रहे हैं ये, इन टर्म्स में जितने भी टर्म्स हैं इनका कलेक्शन करेंगे अठहत्तर बन रहा है, तो कितने टर्म्स को कलेक्ट करेंगे जो अठहत्तर बनेगा। तो हम लोगों को क्या बना बताना है, नंबर ऑफ टर्म्स बताना है, ठीक है। तो नंबर ऑफ टर्म्स कैसे बताएंगे हम लोग, यानी कि एन बताना है। सबसे पहले हम लोगों को क्वेश्चन में ही कह दिया है इनका सम, यानी कि सम का फॉर्मूला लगाना है हम लोगों को। कौन सा फॉर्मूला लगेगा, सम वाला। तो चलिए देखते हैं याद है कि नहीं आपको। S N equal to N by two two A plus N minus one into D, ठीक है, बिल्कुल याद है। चलिए अब क्या करेंगे, अब हम लोग देख लेते हैं क्या क्या चाहिए हम लोगों को। एस एन चाहिए, एस एन चाहिए, और क्या चाहिए, ए चाहिए, और क्या चाहिए, डी चाहिए। एन तो बताना है हम लोगों को, एन भी लिख लेंगे। एन क्या करना है, एन बताना है हम लोगों को, ठीक है। डी क्या है, माइनस थ्री। कैसे पता, ट्वेंटी वन में से twenty one minus twenty four करेंगे तो क्या आएगा, माइनस थ्री। और ए की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी फोर, यानी कि फर्स्ट टर्म। ए क्या होता है, फर्स्ट टर्म, सीरीज का जो भी पहला टर्म होगा उसे क्या कहेंगे, फर्स्ट टर्म। एस एन क्या है, सेवेंटी एट, ये दिया है, ठीक है। अब क्या करेंगे, सारी वैल्यूज हम लोग पुट कर देंगे कहाँ पर, फॉर्मूलाज में। तो चलिए देखते हैं, S N equal to, S N की वैल्यू तो हम लोग को पता चल गई, क्या करेंगे हम लोग, सेवेंटी एट पुट करने वाले हैं। Seventy eight equal to N by two, N निकालना है हम लोगों को, एन फाइंड करना है, ठीक है। Two into twenty four plus N निकालना है हम लोगों को, एन ऐसे ही रखेंगे और ये माइनस थ्री से मल्टीप्लाई, माइनस थ्री क्या है, कॉमन डिफरेंस। तो चलिए करते हैं हम लोग, सेवेंटी एट इसी तरह लिखेंगे, एन बाई टू इसी तरह से, टू को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, फोर्टी एट, ठीक है, फोर्टी एट। फिर प्लस का साइन लगाएंगे और माइनस थ्री को एन में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री, और ये क्या है, प्लस एन है, माइनस थ्री और प्लस एन को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एन, क्या होगा, माइनस थ्री एन। अब माइनस थ्री को माइनस वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, minus one into minus three, minus minus को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, प्लस, और थ्री को वन में करेंगे तो थ्री, ठीक है। इतनी बात समझ में आई आपको। तो आप क्या करने वाले हैं, देखिए सेवेंटी एट इसी तरह से लिखेंगे, इक्वल का साइन लगाएंगे, एन बाई टू। अब देखिए क्या करेंगे, जो ऐड हो रहे हैं उन्हें ऐड कर लेंगे, सेवन फोर्टी एट और थ्री को ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, फिफ्टी वन और माइनस थ्री एन, ठीक है। इसी तरह से माइनस थ्री एन लिखेंगे। अब क्या करने वाले हम लोग, देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं होता तो क्या करेंगे, कुछ भी नहीं होता यानी कि वन होता है, जैसा कि हम लोग एज्यूम करते हैं कुछ नहीं होता है तो वन होता है, ठीक है। तो टू को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, वन फिफ्टी सिक्स, ठीक है, इक्वल का साइन, टू को एट में मल्टीप्लाई किया सिक्स आया और टू को सेवन में फोर्टीन, और सिक्सटीन से मिलने वाले एक को ऐड कर लिया, यानी कि जो कैरी करा था उसे ऐड कर लिया तो फिफ्टीन हो गया। अब देखिए एन को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे पहले इस फिफ्टी वन को इस फिफ्टी वन में, और फिर क्या करेंगे थ्री एन में मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो देखिए क्या बनने वाला है, फिफ्टी वन में मल्टीप्लाई किया तो फिफ्टी वन एन और माइनस एन को थ्री एन में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री एन स्क्वायर। इतनी बात समझ में आई। देखिए एक बार और देखते हैं क्या किया यहाँ पर, क्रॉस मल्टीप्लाई किया गया, टू को सेवेंटी एट से मल्टीप्लाई किया है तो क्या आया वन फिफ्टी सिक्स, फिर एन को मल्टीप्लाई कर लिया इसमें, पहले ये वाले में किया है फिर ये वाले में, तो क्या आया fifty one n minus three n square. अब क्या करने वाले हम लोग, देखिए ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्मेशन, तो क्या करेंगे फिफ्टी वन को उस साइड ले जाएंगे तो क्या आएगा minus three n square plus fifty one n और minus one fifty six equal to zero. जिस तरह हम लोगों ने किया, क्या किया, वन फिफ्टी सिक्स को राइट हैंड साइड ले जा रहे हैं, लेकिन ज़ीरो हम लोगों को राइट हैंड साइड यानी कि इक्वल का साइन लगाकर इस साइड ही अच्छा लगता है, इससे हम लोग अच्छे से फैमिलियर हैं। तो क्या किया हम लोगों ने, इस साइड को इस तरह उतार लिया, minus three n square first पहले लिखा, फिर plus five fifty one n minus one fifty six. अब देखिए क्या बन गई है, Quadratic equation बन गई है, है ना। लेकिन Quadratic equation में हम लोग क्या देखते हैं, फर्स्ट टर्म क्या होता है हम लोग देखिए a x square plus b x plus c equal to zero. तो इससे हम लोग अच्छे से फैमिलियर हैं। इस पर क्या है, प्लस का साइन है और यहाँ पर क्या है, माइनस का। तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे। माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, देखिए इस बात को आप नोट कर लेंगे। यहाँ पर पहले लिखेंगे माइनस से दोनों साइड माइनस से मल्टीप्लाई करने पर, तो देखिए क्या आता है, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये प्लस थ्री एन स्क्वायर और ये क्या होगा, फिफ्टी वन होगा, minus fifty one n minus plus हो जाएगा one fifty six equal to zero. देखिए एक बार फिर से देखते हैं क्या किया हम लोगों ने, माइनस से मल्टीप्लाई किया तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है, और प्लस का साइन हम लोग लिखते नहीं है फर्स्ट टर्म में, ठीक है। फिर क्या किया, इसमें माइनस से मल्टीप्लाई किया, माइनस प्लस माइनस हो गया, फिर माइनस में माइनस का मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया, प्लस का साइन। देखिए plus one fifty six equal to zero, zero में माइनस से मल्टीप्लाई करो तब भी वो जीरो ही रहने वाला है, ठीक है, उसकी वैल्यू बढ़ेगी नहीं ना ही घटेगी, जीरो जीरो ही रहेगा। अब क्या करेंगे, देखिए ये Quadratic equation बन गई है, इसे हम लोग क्या करेंगे, अपना अपना जो हम लोग को चाहिए आंसर। अब देखिए ये Quadratic equation बन गई है, तो क्या हम लोग को जो आंसर चाहिए कैसे निकालेंगे, कर तो हम लोग क्या रहे थे Arithmetic progression, और पहुंच कहाँ गए Quadratic equation में। क्या निकालना पड़ रहा है अब हम लोगों को, फैक्टर करेंगे, फिर एन की वैल्यूज आएगी, सही है गलत है चेक करना पड़ेगा। तो देखिए बिल्कुल आसान है, फैक्टर मैंने सिखाया है, अगर किसी ने अभी तक फैक्टर नहीं पढ़ा तो मैंने बेसिक मैथमेटिक्स से एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है और मैं इस वीडियो में उसे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, तो आप वहां से फैक्टर सीख सकते हैं अगर आपको नहीं आता है, और Quadratic equation के लेक्चर ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, फैक्टर करेंगे इनका। देखिए क्या करना होता है, ये ऐड करके लाना होता है और ये मल्टीप्लाई करके। तो देखिए इक्यावन को ऐड करके लाना है हम लोगों को, है ना, लेकिन उससे पहले हम लोग कुछ देख रहेंगे, अभी ये वैल्यूज ज़्यादा हो रही है ना, तो चलिए देखते हैं अब क्या करेंगे। बोथ साइड थ्री से डिवाइड कर देंगे। देखिए both side divided by by three, ठीक है, दोनों साइड थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, एन स्क्वायर। फिर क्या करेंगे, माइनस का साइन इसी तरह, फिर थ्री से देंगे तो क्या आएगा, सेवनटीन एन, थ्री वन जाए वन बचेगा टू, फिर थ्री ट्वेंटी वन को डिवाइड करेंगे थ्री से तो क्या आएगा सेवन सेवन, तो सेवनटीन एन प्लस थ्री को फिफ्टीन को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा फाइव, तीन पंचे पंद्रह और टू, टू आएगा ना, पंद्रह और बचा क्या सिक्स, सिक्स को टू से डिवाइड किया तो क्या आया टू।
सिक्स को थ्री से डिवाइड किया है तो क्या आया है, टू आया है, ठीक है। इक्वल का साइन ज़ीरो ही ऐसे लगेगा। फैक्टर अगर नहीं आता आपको तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वीडियो देखकर फैक्टर सीख सकते हैं बहुत आसानी से। तो चलिए देखते हैं क्या करेंगे। एन स्क्वायर ऐसे ही माइनस सेवनटीन को थर्टीन और थर्टीन प्लस फोर क्या हो जाएगा, सेवनटीन। तो माइनस थर्टीन एन में स्प्लिट, अब इसे स्प्लिट्स करना है ना हम लोगों को, स्प्लिट्स करेंगे माइनस थर्टीन और माइनस फोर एन में, ठीक है, प्लस फिफ्टी टू ऐसे ही इक्वल ज़ीरो। देखिए ये बात आपको समझ में आ रही होगी। एन स्क्वायर को इसी तरह उतारा, इन्हें स्प्लिट्स किया है, फैक्टर नहीं आता है तो आप फैक्टर, मैं हाईली रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप फैक्टर सीखें। उस वीडियो से जाकर मैंने बहुत डीपली सिखाया उसमें। चलिए देखते हैं, इसमें सेवनटीन को स्प्लिट्स किया है थर्टीन एन और माइनस फोर एन में, प्लस फिफ्टी टू। देखिए इनका, देखिए इनको ऐड करेंगे तो क्या आएगा सेवनटीन, और इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा फिफ्टी टू मिलने वाला है हम लोगों को, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, सिंपली कॉमन ले लेते हैं। जैसे आपको पता है क्या मिलेगा हम लोग को कॉमन लेने पर, एन माइनस थर्टीन और n minus four equal to zero. अब मैंने यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया है, यहाँ पर क्या किया मैंने डायरेक्ट कर दिया है। अगर आपको फैक्टर आता होगा तो आप अच्छे से इसे कर लेंगे और अच्छे से समझ भी गए होंगे कि क्या किया। इन्हें कॉमन ले लिया है एन को, और वैल्यूज़ क्या आने वाली थी, n minus thirteen n minus four. अब देखते हैं एन की वैल्यू क्या मिल रही है हम लोगों को, एन इक्वल टू थर्टीन और फोर। एन की कितनी वैल्यू मिल रही है, दो वैल्यू मिल रही है, यानी कि दोनों सही हो सकते हैं क्या। इसमें तो हम लोगों को बताना था नंबर ऑफ टर्म्स जिसको जोड़ने पर क्या मिलना चाहिए, सेवेंटी एट मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पर क्या मिल रहे हैं, दो तरह के टर्म्स मिल रहे हैं, थर्टीन और फोर मिल रहे हैं। तो क्या सही है ये? तो बिल्कुल सही है। देखिए डी हम लोगों का क्या है, दोनों को सही अज्यूम कर सकते हैं हम लोग। डी क्या है, माइनस थ्री, नेगेटिव साइन है डी। तो अगर थर्टीन यानी कि और भी ऐड करेंगे तो नेगेटिव को नेगेटिव और पॉजिटिव ऐड होने के बजाय कैंसिल हो जाएंगे, दो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। जबकि इसमें से चार टर्म्स को ऐड करने पर वो सारे पॉजिटिव होंगे और ऐड हो जाएंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही। एक बार और इसे हम लोग रिपीट करते हैं। देखिए थर्टीन और फोर दोनों ही सही हैं, इसमें से वो टर्म्स होंगे जो फोर ऐड कर, इसमें से वो फोर टर्म्स होंगे जिनको ऐड करने पर सेवेंटी एट मिलेगा हम लोगों को। क्या मिलेगा, सेवेंटी एट। लेकिन इनमें से थर्टीन टर्म्स भी होंगे जिनको ऐड करने पर सेवेंटी एट मिलेगा। कंडीशन क्या होगी देखिए, सेवेंटी एट जब भी हम लोगों को मिलेगा थर्टीन टर्म्स को ऐड करके, नेगेटिव डी हम लोगों को क्या मिला है, नेगेटिव मिला है, ठीक है। तो उनमें से डी किसी तो उनमें से डी मल्टीप्लाई होकर नेगेटिव हो जाएगा और नेगेटिव पॉजिटिव एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और सेवेंटी एट उसमें भी मिलेगा, यानी कि दोनों कंडीशन में हम लोगों का सवाल सही होगा। आंसर क्या आएगा, इनकी दो वैल्यूज आएंगी थ्री थर्टीन और फोर। I hope कि ये आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा तो एक बार वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख सकते हैं। ऑनलाइन क्लास होने का यही एक बहुत अच्छा फ़ायदा है। तो चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग, बोर्ड पर है क्वेश्चन, साथ में पढ़ेंगे आप लोग भी। Find the sum of first twenty two terms of the A P. Terms क्या है, एट थ्री टू। कह रहे हैं इस सवाल में क्या कहना चाह रहे हैं, देखिए ये ए पी दी हुई है, इनके फर्स्ट ट्वेंटी टू टर्म्स बताना है हम लोगों को। क्या करना है, फर्स्ट ट्वेंटी टू टर्म्स बताना है। इसमें एट थ्री माइनस टू इसी तरह से ट्वेंटी टू टर्म्स होंगे। कितने टर्म्स होंगे, ट्वेंटी टू टर्म्स होंगे। हम लोगों को क्या करना है, इनका सम बताना, इनका कलेक्शन बताना है हम लोगों को, ठीक है। ट्वेंटी टू टर्म्स का थ्री टर्म्स ऐड किया, इसी तरह आगे बढ़ते हुए इनके कुछ और भी टर्म्स होंगे, तो हम लोगों को ट्वेंटी टू तक का सम बताना है। ये फर्स्ट टर्म है, इसी तरह ट्वेंटी टू टर्म्स होंगे, उनका हम लोगों को सम बताना है। तो चलिए किस तरह करेंगे, सम बताने के लिए हम लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा है, आपको अब तो याद भी हो गया होगा। S N equal to N by two two A plus N minus one into D, ठीक है, बहुत अच्छे से आपको याद है ये। अब क्या करना है हम लोगों को, sum of first twenty two terms बताना है। जैसा कि मैंने पिछली बार बताया था, देखिए याद होगा आपको। अगर एस टू है तो sum of two terms, S three है तो सम ऑफ थ्री टर्म्स। अब क्या है, एस ट्वेंटी टू बताना है, यानी कि sum of twenty two terms बताने हैं। तो चलिए देखते हैं sum of twenty two terms कैसे बताएंगे। एन हम लोगों को इस बार पता है कैसे, देखिए जो जो पता है वो हम लोग लिख लेते हैं। एन कितने, नंबर ऑफ टर्म्स किसे कहते हैं, एन को। नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं यहाँ पर, ट्वेंटी टू टर्म्स का सम बताना है, यानी कि नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, ट्वेंटी टू। तो ट्वेंटी टू और ए क्या है, बिल्कुल आसान है, ए फर्स्ट टर्म होता है, जो सीरीज का पहला नंबर होगा वो क्या होगा अपना, ए होगा। ए क्या है, एट, ठीक है, तो एट। और क्या निकालना हम लोगों को, डी चाहिए। डी निकालना बहुत खूब आप लोगों को आता है, कैसे, second term minus first term, D equal to second term क्या है अपना, थ्री है, और माइनस का साइन लगाएंगे, और फर्स्ट टर्म क्या है, एट, तो डी इक्वल टू क्या आया, माइनस फाइव, ठीक है, डी क्या मिला, माइनस फाइव। तो चलिए निकालना है क्या हम लोगों को, एस ट्वेंटी टू। ये सब सारी बातें हम लोगों ने लिख ली हैं। अब जो जो चीज़ें दी हैं उन्हें पुट कर लेंगे। एन दिया है, एन कितना दिया है, ट्वेंटी टू, तो एन की जगह twenty two divided by two, Two multiply eight plus n twenty two minus one into d कितना है माइनस फाइव, और इस तरह से, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे हम लोग, कुछ चीज़ें हम लोग छोड़ के करेंगे तो देखिए आसानी से होगा, बस पेशेंस बनाए रखें। टू को डिवाइड कर दिया है, कितने टाइम्स में जाएगा ये, इलेवन टाइम्स में, तो यहाँ इलेवन आएगा। टू को एट में मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटीन आएगा, फिर प्लस ऐसे ही ट्वेंटी टू में से माइनस वन सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा ट्वेंटी वन, और ये किसके साथ है मल्टीप्लाई में फाइव के साथ है, ठीक है। अब देखिए बिल्कुल आसानी से हम लोग कर लेंगे, क्या ये ऐसे नहीं होगा इस तरह से, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं क्या करेंगे। Twenty two equal to eleven ऐसे ही सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी वन को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आने वाला है, माइनस का साइन आएगा पहले तो, प्लस हटाएंगे हम लोग, क्या आएगा फाइव को वन में मल्टीप्लाई करेंगे फाइव आएगा, और फाइव को टू में मल्टीप्लाई करेंगे टेन आएगा, ठीक है। तो क्या है माइनस वन ज़ीरो फाइव। अब इसको इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या आने वाला है S twenty two equal to eleven, और इनको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा एट्टी नाइन, माइनस का एट्टी नाइन, ठीक है। S twenty two equal to, अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, देखिए इलेवन को नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी नाइन आएगा, फिर कैरी कितना करेगा नाइन, इलेवन को एट में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आने वाला है एट्टी एट, और एट्टी एट को एट्टी एट में नाइन ऐड करेंगे तो क्या होगा सेवन नाइन नाइन्टी सेवन, और साइन किसका आएगा माइनस का। समझ में आ गया ये? तो आंसर क्या आया अपना, एक बार बहुत जल्दी से इसे समझ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन दिया था, कह रहे थे फर्स्ट ट्वेंटी टू, इस एपी का फर्स्ट ट्वेंटी टू का सम बताना, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों को पता है S n equal to n by two two a plus n minus one by two, ठीक है। फिर S twenty two equal to सारी वैल्यूज हम लोगों को पता थी जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, n is equal to twenty two, a is equal to eight है, डी हम लोग निकाल लेते हैं, माइनस फाइव आया, एस ट्वेंटी टू बताना था, sum of twenty two terms. तो देखिए क्या किया, इसको इससे डिवाइड कर दिया है, ट्वेंटी टू को टू से इलेवन आया, फिर इनको मल्टीप्लाई किया एट और टू को सिक्सटीन आया, यहाँ पर वन को सब्सट्रैक्ट किया है माइनस नहीं प्लस ट्वेंटी वन आया, फिर माइनस फाइव क्या है कॉमन डिफरेंस। अब क्या किया sixteen S eleven sixteen S I minus इनको मल्टीप्लाई किया वन जीरो फाइव, माइनस के वन जीरो फाइव आए, ठीक है। फिर क्या किया इनको सब्सट्रैक्ट कर लिया माइनस एट्टी नाइन आया, माइनस एट्टी नाइन इलेवन को मल्टीप्लाई किया minus nine seventy nine answer.
ठीक है, क्लियर है ये? एक सवाल और करके देखें। चलिए आज के लिए इतना ही। आगे वाले लेक्चर में हम लोग कुछ और सवाल करेंगे और सिर्फ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि Arithmetic progression हम लोगों का सिर्फ दो फार्मूलाज पर ख़त्म हो जाता है हाई स्कूल लेवल पर। ठीक है, and thanks for watching Caniteachu. Please video like करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। Thank you again.